गाइस आज का वीडियो आहूजा का एस पी ए पंद्रह हज़ार एम्पलीफायर के ऊपर है और आप लोग एम्पलीफायर देख सकते हैं, यही एम्पलीफायर है और इस एम्पलीफायर को लगभग सभी लोग जानते होंगे। ये एम्पलीफायर काफ़ी पावरफुल है, हालांकि एम्पलीफायर पंद्रह सौ में ही आता है, लेकिन इसका लोड काफ़ी ज़्यादा क्षमता है, मतलब लोड लेने का क्षमता काफ़ी ज़्यादा है। और इस एम्पलीफायर को ज़्यादातर टॉप के लिए या फिर बेस के लिए यूज में लिया जाता है और इस एम्पलीफायर को लाइव एंड डीए दोनों में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि आप लोग जानते होंगे। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इस एम्पलीफायर में आप लोग बेस एंड टॉप कितने वोल्टेज का चला सकते हैं और साथ ही कितना पीस चलाएंगे, उसका वॉइस कॉइल कितने इंची का होगा और इस एम्पलीफायर में अगर आप लोग मैक्सिमम लोड देना चाहेंगे तो कितना लोड ले सकता है एम्पलीफायर के हिसाब से, एम्पलीफायर कुछ मतलब खराब ना हो और हमेशा के लिए चला सकते हैं मैक्सिमम लोड के हिसाब से, तो उसके भी बारे में आपको बताने वाला हूं। और एक भाई ने सवाल किया था कि इस एम्पलीफायर में क्या हम पैंतीस वोल्टेज का लोड डाल सकते हैं, जैसे कि मेरे पास बेस एंड टॉप है तो उसके हिसाब से क्या मैं पैंतीस वोल्टेज का लोड डाल सकते हैं, क्या एम्पलीफायर चला सकता है। तो कुछ इस तरह भाई का सवाल था और उसी सवाल को देखते हुए इस वीडियो को बना रहा हूँ। और मैं ऐसे कुछ दो तीन पहले मतलब वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप लोग उन सब वीडियो को नहीं देखा तो आप लोग जाकर देखिए, उन सब के बारे में आपको ए टू जेड आपको जानकारी मिलने वाला है, किस तरह लोग बेस टॉप चला सकते हैं, कितने इंच वॉइस कॉइल होगा, क्या क्या चला सकते हैं, मैं सारा कुछ मैं डिटेल के साथ सभी वीडियो में बताया हूँ और इस वीडियो में आपको भी फुल डिटेल के साथ ही बताऊंगा। तो प्लीज ब्रो लास्ट तक जो देखेगा, आपका कोई भी सवाल है किसी प्रकार का आप लोग जरूर कमेंट कीजिए, मैं उसके हिसाब से जरूर वीडियो लाऊंगा, मैं हमेशा वीडियो भी लाता हूं। तो चलिए इस वीडियो तो शुरू करते हैं। तो चलिए देखिए आपको एम्पलीफायर दोनों मिल जाता है, यही एम्पलीफायर है, इसका मॉडल नंबर जो कि आप लोग देख सकते हैं एस पी ए पंद्रह हजार है और ये एम्पलीफायर आपका पी ए पावर एम्पलीफायर है, जो कि काफी पावरफुल एम्पलीफायर माना जाता है और ये एक्चुअली होता भी है। तो सबसे पहले बात करूं इस एम्पलीफायर के आगे साइड में आपको क्या क्या ऑप्शन देने मिलेगा और उन ऑप्शन का मतलब क्या क्या काम में ले जाता है, मैं उस सब के बारे में आपको पहले बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको और भी डिटेल के साथ बताऊंगा। तो चलिए देखिए एम्पलीफायर में आपको यहाँ पर आहूजा का ब्रांड लोगो आपको दोनों मिल जाएगा, उसके नीचे आपका मॉडल नंबर और साथ ही लिखा आपको दोनों मिलेगा पी ए पावर एम्पलीफायर, इस तरह आपको लिखा आपको दोनों मिल जाता है। और इधर आपको कुछ ऑप्शन दोनों मिलेगा, मतलब वॉल्यूम दोनों मिल जाएगा। सबसे बड़ा वॉल्यूम आपका मास्टर का है, नीचे आपका बेस एंड ट्रेबल का वॉल्यूम दिया गया है और उसके नीचे आपका जो स्पीकर हॉर्न के लिए दिया जाता है वही आपका सेलेक्ट स्विच दिया गया है। जब भी एम्पलीफायर में टॉप चलाएंगे तो आप लोग टॉप की तरफ कीजिएगा और जब भी आप लोग एम्पलीफायर में हॉर्न चलाएंगे तो उस टाइम आप लोग हॉर्न तरफ कीजिएगा और ये सही से चलता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता है। और इधर आपका कुछ एलईडी इंडिकेटर आपको दोनों मिल जाएगा। जब भी एम्पलीफायर में सिग्नल मिलेगा मतलब आप लोग इनपुट करेंगे उस टाइम इसे आप लोग देख सकते हैं कि इसमें आपका सॉन्ग प्ले हो रहा फिर नहीं हो रहा, मतलब इनपुट हुआ फिर नहीं हुआ है, इसमें आप लोग पता लगा सकते हैं। और इधर आपका कुछ एलईडी इंडिकेटर आपको दोनों मिलेगा। तो सबसे पहला एलईडी आपको दोनों मिलेगा ऑन ऑफ का, मतलब जब भी एम्पलीफायर को ऑन करेंगे तो ये आपका एलईडी ग्लो करेगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं।
और उसके ऊपर में दिया है जो कि टेम्परेचर का, जब भी एम्पलीफायर में ज़्यादातर हीट होगा मतलब गर्म होगा उस टाइम ये एलईडी ग्लो करेगा। और उसके ऊपर दिया है जो कि ओवरलोड का एलईडी, और ये कब जलता है, जब भी एम्पलीफायर में ज़्यादातर लोड दिया जाता है, मतलब अधिक से अधिक लोड दिया जाता है तो उस टाइम ये एलईडी ग्लो करता है। और उसके ऊपर दिया है जो कि फॉल्ट का, तो ये आपका ऑप्शन जब भी मतलब एम्पलीफायर में कोई भी खराबी आएगा, शॉर्ट सर्किट होगा, तो उस टाइम ये एलईडी आपका ग्लो करेगा। और इधर आपका ब्लैक कलर का पुश बटन आपको दिनों मिल जाता है, ये आपका रीसेट बटन है। जब भी एम्पलीफायर में ओवरलोड होगा उस टाइम ये पुश बटन मतलब अपने आप बाहर की तरफ निकल के आएगा, तो उस टाइम इसे प्रेस करके अंदर की तरफ धकेलिएगा तो ये ठीक हो जाएगा लगभग। और अपने लोड को हटाकर इसे आप लोग ऑफ करके फिर से ऑन करेंगे तो ये एम्पलीफायर ठीक हो जाएगा। तो इसका यही काम होता है। और उसके नीचे आपका पावर का ऑन ऑफ बटन दोनों मिल जाएगा। तो बस आगे साइड आपको कुछ इसी तरह इन्फॉर्मेशन आपको दोनों मिल जाएगा। अब बात करेंगे इसका बैक साइड में। बैक साइड में आपको बहुत सारा फीचर देने मिलेगा, मतलब अलग अलग ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए उन ऑप्शन के बारे में भी जान लेते हैं। तो ये रहा इसका बैक साइड, और बैक साइड काफी ज़्यादा आपको ऑप्शन देने मिल जाएगा। तो सबसे पहला यहाँ पर आपको देने मिलेगा दो डीसी फ्यूज जो कि तीस एम्पियर का, जो कि आप लोग देख सकते हैं दोनों फ्यूजी है। और उसके नीचे आपको अर्थिंग पॉइंट देने मिलेगा, और इस पॉइंट के बारे में मैंने दो तीन वीडियो में अच्छी तरह से बताया हूँ, अगर आप लोग देख चुके होंगे तो आपको लगभग पता हो चुका होगा। तो चलिए, और उसके नीचे आपको ऑप्शन देने मिल जाता है 240 वोल्ट और 50 हर्ट्ज, और उसके नीचे आपको देने मिल जाता है चौबीस हजार वोल्टेज एम्पियर, इस तरह आपको लिखा आपको देने मिल जाता है। तो देखिए इस एम्पलीफायर को 220 से लेकर 240 वोल्ट में आप लोग एसी लाइन देकर इसे चला सकते हैं। और जो आपको नीचे देखने को मिल रहा है चौबीस हजार वोल्टेज एम्पियर, तो देखिए ये आपका पावर कंजम्पशन है, मतलब ये एम्पलीफायर इतना पावर कंजम्पशन करेगा, मतलब चौबीस हजार वोल्टेज एम्पियर। तो इसे देखकर आप लोग अपना स्टेबलाइजर साथ ही जनरेटर लगा सकते हैं। और ऐसा नहीं कि आप लोग एम्पलीफायर को देखकर ही अपना स्टेबलाइजर फिर जनरेटर लाएंगे, ऐसा नहीं करना है। आपको इस पावर कंजम्पशन को ही देखकर लगाना पड़ेगा। जैसे कि आपका दिया है चौबीस हजार वोल्टेज एम्पियर, तो इसको देखकर कम से कम आप लोग तीन केवी का स्टेबलाइजर लगा सकते हैं और उस हिसाब से आप लोग जनरेटर भी लगा सकते हैं, साढ़े तीन केवी से लेकर पाँच केवी, इस तरह आप लोग जनरेटर यूज कर सकते हैं। इस तरह एम्पलीफायर के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर में आपको दिनों मिलेगा ग्राउंड का ऑन या फिर ऑफ का ऑप्शन दिनों मिल जाता है, तो इसे आप लोग हमेशा ऑन ही रखिएगा, काफ़ी अच्छा रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर में आपको दिनों मिलेगा 100 वोल्ट और इनपुट, इस तरह आपको ऑप्शन दिनों मिल रहा है। हालांकि इस ऑप्शन के बारे में काफ़ी लोग यूज नहीं करते हैं और इसको जानना भी नहीं चाहते हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से इस ऑप्शन को मतलब अलग एम्पलीफायर से जोड़ने के लिए मतलब किया गया है, मतलब प्लग टू प्लग, मतलब दोनों को डायरेक्ट कनेक्शन करने के लिए इसे दिया गया, मतलब एक प्रकार का आउटपुट मान लीजिए, इसे इन करना पड़ेगा दूसरे एम्पलीफायर के साथ। इस तरह ये लगभग इसी प्रकार काम करता है और हर कोई इस तरह करना नहीं चाहता है और लगभग करता भी नहीं है। हालांकि इस ऑप्शन के बारे में मतलब कोई जानना भी नहीं चाहते हैं। तो चलिए इसे हम छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे आपको ऑप्शन दोनों मिल जाता है 200 मिली वोल्ट और वन वोल्ट, और इसे आपको सेलेक्ट स्विच दोनों मिल जाता है। तो इसे आप लोग 200 मिली वोल्ट पर सेट करके चलाएगा। इसमें थोड़ा सा गेन आपको ज़्यादा मिलेगा, मतलब इसमें थोड़ा सा साउंड आपको ज़्यादा मिलेगा। अगर आप लोग वन वोल्ट में करके चलाएंगे तो इसमें आपको थोड़ा सा साउंड कम मिलेगा। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा 200 मिली वोल्ट सेट करके चलाने का ये बेस्ट होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इधर आपको इनपुट और आउटपुट के लिए कुछ सॉकेट दिया गया है, जैसे आप लोग देख सकते हैं। तो इन दोनों सॉकेट में आप लोग इनपुट कर सकते हैं और इसमें आप लोग आउटपुट ले सकते हैं, दूसरे एम्पलीफायर को आउटपुट दे सकते हैं। तो इसका ही काम होता है। और उसके नीचे आपको दिनों मिलेगा एक बड़ा सा फैन, मतलब इस एम्पलीफायर में फैन दिया गया है जो कि एम्पलीफायर को ठंडा रखने के लिए, जो कि काफ़ी अच्छा काम किया है आहूजा ने। मतलब बड़ा एम्पलीफायर है तो फैन देना चाहिए लगभग, ठीक किया। और इसमें आपको दिनों मिलेगा कॉमन सत्तर हंड्रेड जो कि लाइन बोल्ट का ऑप्शन दिया गया है। और साथ ही आपको यहाँ पर ऑप्शन दिनों मिलेगा कॉमन टू ओम फोर ओम, तो इसमें आपको स्पीकर चला सकते हैं। और जो कॉमन सत्तर हंड्रेड है इसमें आप लोग एल एम टी डायमोट आप लोग चला सकते हैं। इस ऑप्शन पर काफ़ी ज़्यादा आप लोग चला सकते हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा आप लोग कितना पीस चलाएंगे। तो लगभग इस एम्पलीफायर की बैक साइड के बारे में लगभग मैंने आपको बता दिया हूँ। चलिए अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर की आरएमएस पावर और मैक्सिमम पावर किस तरह दिया गया है। तो सबसे पहले बात करूंगा इस एम्पलीफायर की आरएमएस पावर। तो आरएमएस पर आपको पंद्रह सौ आपको आरएमएस पावर देने मिल जाएगा। और इसका मैक्सिमम पावर की मैं बात करूं तो काफ़ी अच्छा मैक्सिमम पावर दिया है, जो कि दो हज़ार वोल्टेज का मैक्सिमम पावर आपको देने मिल जाएगा। मतलब एम्पलीफायर खुद कहता है कि आप लोग दो हज़ार वोल्टेज का लोड डाल सकते हैं, मैं आराम से झेल सकता हूँ। एम्पलीफायर का यही कहना है। और एम्पलीफायर की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको दिनों मिलेगा पचास हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार तक दिनों मिलेगा, जो काफ़ी बढ़िया है। और इस एम्पलीफायर की जो पावर सप्लाई के बारे में बात करूँ एसी और डीसी में, तो एसी में आप लोग जैसे मैं आपको दिखा चुका हूँ जो कि 240 वोल्ट जो कि मैक्सिमम आपको वोल्टेज देकर चलाना पड़ेगा, मतलब 220 से लेकर 240 वोल्ट आपको देकर ही चलाना पड़ेगा इस एम्पलीफायर को, तभी अच्छे से चलेगा। और इसका डीसी की मैं बात करूँ, डीसी का कोई भी ऑप्शन नहीं है, मतलब आप लोग बैटरी से इतना बड़ा एम्पलीफायर को नहीं चला सकते हैं। और इसका वेट आपको दिनों मिलेगा छियालीस के जी। तो बस इस एम्पलीफायर के बारे में आपको कुछ डिटेल बता दिया हूँ। चले अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर में आप लोग किस तरह स्पीकर सिस्टम चला सकते हैं, जैसे कि पंद्रह इंची का, आठ इंची का, या फिर कितना वोल्टेज का बेस चलाएंगे, कितना पीस चलाएंगे। तो चले इन सब के बारे में भी एक एक करके जान लेते हैं। तो सबसे बात करूंगा अगर आप लोग फोर ओम में दो स्पीकर चलाना चाहेंगे पंद्रह इंची का, तो कितना वोल्टेज का चला सकते हैं। तो देखिए इसमें आप लोग आठ वोल्टेज का दो स्पीकर आराम से चला पाएंगे फोर ओम पर, ये आराम से चला लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। स्पीकर की वॉइस कॉल आप लोग चार इंची का लगा सकते हैं, मतलब देखकर ले सकते हैं, ये काफ़ी बढ़िया से चला लेगा। अगर मैं बात करूँ इस एम्पलीफायर के मैक्सिमम पावर के हिसाब से, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा लोड देकर मतलब सही से चला ले उस हिसाब से, तो इसमें आप लोग एक हज़ार वोल्टेज का भी दो स्पीकर आराम से चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एम्पलीफायर इतना पावरफुल है कि इतना झेल सकता है, आप लोग बिंदास से यूज कर सकते हैं। और अब बात करेंगे इस एम्पलीफायर में अगर आप लोग बेस चलाना चाहेंगे फोर ओम पर, जो कि दो बेस, तो कितने वोल्टेज का आप लोग चला सकते हैं। तो देखिए इसमें आप लोग आठ वोल्टेज का भी दो बेस आराम से चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा। चार इंची वॉइस कॉल या फिर साढ़े चार इंची का लगभग होना चाहिए, ये सबसे बेस्ट होता है और अच्छा आपको पंची और अच्छा साउंड क्वालिटी आपको सुनने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ इसके मैक्सिमम पावर के हिसाब से थोड़ा सा लोड ज़्यादा मतलब देकर, तो कम से कम आप लोग एक हज़ार वोल्टेज का भी दो बेस चलाएंगे तो ये नॉर्मली चला लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो मतलब आप लोग दो बेस भी चला सकते हैं इस एम्पलीफायर में काफ़ी बढ़िया से।
चलिए आप बात करेंगे टू ओम पर कितना वोल्टेज की स्पीकर चलाएंगे आप लोग। तो टू ओम में आप लोग पंद्रह इंच की स्पीकर चला सकते हैं। जैसे कि मैं बात करूँ तो पाँच सौ का आप लोग चार स्पीकर लगा सकते हैं टू ओम पर, काफ़ी बढ़िया से चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। एक एक टॉप बनाकर मतलब दो टॉप बनाकर आप लोग यूज कर पाएंगे। अगर मैं बात करूँ इससे ज़्यादा थोड़ा सा मैक्सिमम लोड के हिसाब से तो कम से कम आप लोग छः सौ का भी चार स्पीकर चलाना चाहेंगे तो भी चल सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि इतना लोड ये एम्पलीफायर आराम से झेल सकता है और काफ़ी बढ़िया से चला लेगा, तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग इतना लोड देकर चला सकते हैं। चलिए आगे बात करेंगे इस एम्पलीफायर में अगर आप लोग एच एफ चलाना चाहेंगे तो कितना वोल्टेज का चला सकते हैं और कितना पीसेस चला सकते हैं। तो देखिए अगर आप लोग एक सौ का एच एफ लगाना चाहेंगे इस एम्पलीफायर में तो लगभग आप लोग बीस से लेकर बाईस पीस एच एफ आराम से यूज कर पाएंगे। फिर पच्चीस पीस भी अगर चलाना चाहेंगे तो ये एम्पलीफायर आराम से चला सकता है, कोई दिक्कत नहीं आएगा, मतलब इतना एच एफ आप लोग आराम से यूज कर पाएंगे। और आगे बात करेंगे इस एम्पलीफायर में अगर आप लोग हॉर्न चलाना चाहेंगे मतलब एल एम टी रूट, तो कितना पीस चलाएंगे और कितना वोल्टेज का। तो देखिए इस एम्पलीफायर में आप लोग बहुत ही ज़्यादा मतलब हॉर्न चला सकते हैं एल एम टी रूट, तो कितना, तो लगभग आप लोग पचास पीस लगाना चाहेंगे तो इस एम्पलीफायर में चला लेगा। जी हाँ, पचास पीस मतलब बहुत ही ज़्यादा आप लोग हॉर्न चला सकते हैं इस एम्पलीफायर में, काफ़ी बढ़िया से चल जाएगा। और चलिए अब बात करेंगे इस एम्पलीफायर में अगर आप लोग पैंतीस वोल्टेज का लोड देना चाहेंगे तो ये क्या चला सकता है फिर नहीं चला सकता है, चलिए इसके भी बारे में जान लेते हैं। तो देखिए इस एम्पलीफायर में आप लोग बेस्ट लोड की मैं बात करूं तो आप लोग पच्चीस वोल्टेज का लोड डाल सकते हैं, ये आराम से चला लेगा, इसमें आपको साउंड क्वालिटी नहीं फटेगा, ये इतना लोड झेल लेगा और काफ़ी बढ़िया से चला लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आता है। लेकिन बात करूँ पैंतीस वोल्टेज का लोड तो देखिए ज़्यादा लोड बन जाता है। अगर मैं बात करूँ इस एम्पलीफायर में लोड लेगा फिर नहीं लेगा, तो देखिए ऐसा देखा है तो इस एम्पलीफायर में इतना लोड ले लेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हैगा। कोई भी एम्पलीफायर में इतना लोड दीजिए लगभग ये ले ही लेगा, लेकिन इसमें डिपेंड करता है कि एम्पलीफायर में प्रॉब्लम क्या क्या आएगा। तो जैसे मैं बात करूँ इस एम्पलीफायर आप लोग इतना लोड देकर चलाएंगे तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं, इसमें आपको हीटिंग का और एक प्रॉब्लम आएगा जो कि साउंड क्वालिटी का। साउंड क्वालिटी इसमें आपको अच्छा सा नहीं मिलेगा, हालांकि मैं इतना लोड ये झेल सकता है, मैं आपको बता रहा हूँ झेल सकता है, इसमें कोई मतलब दो पॉइंट नहीं कि नहीं झेलेगा, ये झेलेगा, लेकिन इसमें आपको दो प्रॉब्लम आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, जैसे कि हीटिंग का और एक साउंड क्वालिटी का। साउंड क्वालिटी इसमें आपको अच्छा सा नहीं मिलेगा, तो क्यों इतना लोड देना, आप लोग बेस्ट लोड दीजिए, पच्चीस वोल्टेज काफ़ी अच्छा रहेगा। और बेस चलाने की मैं बात करूँ, आप लोग आहूजा का कौन कौन सा बेस चलाएंगे मैं आपको वो भी बता देता हूँ, अगर आप लोग चलाना चाहेंगे तो आप लोग आराम से चला सकते हैं। तो सबसे पहला बात करूँ बेस, तो आप लोग आहूजा का एस डब्ल्यू एक्स एक हज़ार या फिर जो न्यू बेस आया है दस दस, तो उसे भी आप लोग दो दो पीस यूज कर पाएंगे, मतलब दो पीस फोर में रन कर पाएंगे, ये लगभग चला लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। दूसरा बेस की मैं बात करूँ तो आप लोग आहूजा का एस डब्ल्यू एक्स आठ सौ दस जो कि बेस आता है आठ सौ का, उसे भी आप लोग दो बेस आराम से यूज कर पाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। और साथ ही और एक बेस आता है जो कि एस डब्ल्यू एक्स इक्कीस सौ दो हज़ार का बेस, तो उसे भी आप लोग एक पीस यूज कर पाएंगे इस एम्पलीफायर में, ये भी चल सकता है। और उससे ज़्यादा और एक बेस आता है जो कि छब्बीस सौ का एस डब्ल्यू एक्स छब्बीस सौ। अगर उस बेस को चलाने की मैं बात करूँ, जो कि आप लोग देख सकते हैं यही बेस है, तो इसमें आपका चलेगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा जैसे कि हीटिंग का, साथ ही बेस एंड वाइब्रेशन थोड़ा सा कम मिलेगा और साउंड क्वालिटी थोड़ा सा कम मिल सकता है, मतलब दूर तक आपको ना मिले, लेकिन ये लगभग चला सकता है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम आएगा हीटिंग का और साउंड क्वालिटी का, और बेस थोड़ा सा कम मिलेगा, इतना आपको प्रॉब्लम आ सकता है और लगभग आ ही जाएगा। और लास्ट में और एक बेस आता है जो कि अगर आप लोग चलाना चाहें तो चला सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम आ सकता है, जो कि एस डब्ल्यू एक्स तेरह सौ डी एक्स जो कि डुअल बेस है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। ये आपका टू में रनिंग होगा और टू में बेस चलाना सेव नहीं होता है, जैसे आप लोग जानते होंगे। लेकिन कई लोग इस एम्पलीफायर में इस तरह दो डुअल बेस को चला लेता है और काफ़ी बढ़िया से चलता है, लेकिन मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि टू में इस तरह दो डुअल बेस को चलाना उतना अच्छा नहीं होगा। और चलिए अब बात करेंगे इस एम्पलीफायर में आहूजा का कौन कौन सा टॉप चला सकते हैं। तो सबसे पहला टॉप आपका आहूजा का एस पी एक्स बारह दस, ये आप लोग दो पीस चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। दूसरा टॉप है आहूजा का एस पी एक्स दस, जो कि न्यू टॉप है और हाई चौड़ेज वाला टॉप है, तो इसे भी आप लोग दो पीस चला सकते हैं। इस एम्पलीफायर में लगभग चला लेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो लगभग दो टॉप ही है इस एम्पलीफायर में, अच्छा से चला सकता है, उससे ज़्यादा वोल्टेज का है नहीं। तो लगभग आप लोग इन दो टॉप को यूज कर पाएंगे इस एम्पलीफायर में, काफ़ी बढ़िया से चल जाएगा। तो फाइनली इस एम्पलीफायर के बारे में आपको ए टू जेड जानकारी दे दिया हूँ। अगर इस एम्पलीफायर के बारे में कुछ छूट गया रह गया तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, हो सकता है मैं आपको रिप्लाई तुरंत दे दूँ या फिर उसके हिसाब से वीडियो जरूर लाऊंगा। और इस एम्पलीफायर में आप लोग अधिकतर लोड कितना देते हैं वो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो यहीं तक और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।